दरसल मैं उस वक्त तुमसे प्रेकप नहीं करना जाता था लेकिन उस वक्त बहुत सारी दिक्कती थी कंपंसेशन देना था, इंवेस्टर्स प्रोजेक्ट छोड़ रहे थे मैं हर तरफ से हार चुका था खुद पर भरोसा खोने लगा था यह सब तुम मुझे क्यों बता रहे हो मेरे बारे में तुम्हें कोई गलत फेमी ना हूँ मैं जानता हूँ मैं सेलफिश था, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचता था मैं नहीं चाहता था, तुम मुझे इस तरह हारते हुए देखो और नहीं मैं तुम्हें किसी तरह परिशान होते हुए देखना जाता था फिर भी अगर तुम कुछ जानना चाहती हो तो मैं तुम्हें बता सकता हूँ जिंग जिंग एक बार फिर से शुरुवात करते हैं अगर मैं वक्त में पीछे जा पाता तो मैं उसके साथ सब को शुरु से शुरु करता वो भी अपने घर पर जब भी वो मुझे नारास करती थी मैं उससे बात नहीं करता था जब वो मेरे साथ खड़ी थी मेरे दिल को सुकून मिलता था मुझे उससे कुछ भी चुपाने की जरुवत नहीं पड़ती थी जब हम दोनों साथ आये मैं हमेशा उसके साथ रहता था उसे कभी होट नहीं करता ना कभी उसे छोड़ कर जाता पून लोड़ibl करता म मुखे नहीं का जो चुब थी उसाथ से कुछ दो धून वार्ड़क कर दो झाल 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 इस तरफ आईए सर आप क्या लेना चाहेंगे सर क्यों और्डर तुम करो मैं कुछ भी खा लूँगी तुम और्डर कर लो ठीक है तो फिर हम कुछ स्पाइसी और खट्टा खाते हैं मेलन के साथ पोक का सूप ये मेरे साथ में ये कैसा रहे रहा है और पीने के लिए ये मंग बाते हैं मुझे ट्रिंक्स में कुछ नहीं चाहिए तो फिर फ्रेश जूस ठीक है थेंक्यों मैं बस अभी लेकर आती हूँ दरसल मैं तुमसे एक जरूरी बात कहना चाहती थी उस वक्त मुझे नहीं पता था शिंग्नियून कंपने में क्या हुआ और उस वक्त मुझे तुमसे ब्रेक अप भी नहीं करना था तो क्या तुम्हें वो लेटर मिला जो मैंने भेजा था तुमने कभी उसका रिप्लाइ नहीं किया तुम मुझे लगा तुमने अब तक इसके बारे में सोचा नहीं होगा जो मदद में करना चाहती हूं कौन सी मदद अगर तुम चाहो तो मैं तयार हूं ठीक है जब तुम्हें समय मिल जाए तो बता देना सुनो हुआ गुनान्जाओ जब मैं मुश्किलों में थी तुम मेरे साथ थे और मेरी मदद की तुम मेरे हर परिशानियों में मेरे साथ थी मुझे फर्ख नहीं पड़ता कि पहले तुमने क्यों अप्रोच किया फिर भी तुमने मेरे लिए जो कुछ भी किया उसकी शुकर गजार हुए मैं अपने शेर्स गुगुरूप को देना चाहते हूँ जिससे तुमारी कंपनी को मदद मिले अगर तुम्हे ये चाहिए तो इस पर साइन कर दो इसके पास गुगुरूप के शेर्स कहां से है कैसे कुछ गलत फैमिया हुगे हलो गुनेंजा तुम्हारी माने अभी मुझे कॉल किया था उन्होंने बताया तुम्हारे गर गए थी लेकिन वहां उन्हें कोई और मिला और उन्होंने कहा अब वो लोग वहां रहते है तो तुम्हें क्या कहा मुझे समझ निया है मैं क्या कहूं फिर मैंने बहाना बनाया कि सिगनल खराब है और फोन रख दिया फिर तुम्हें कॉल किया और क्या तुमने अपनी मा को नहीं बताया कि अब हमारा ब्रेक अप हो गया तुम दुबारा में नहीं मदद कर सकती हो हाँ ठीके कर दूँगी लेकिन आखरी बार ठीके ठीके बगता आजाओ इतना हैसान क्यों लिया मैंने इससे मैं ले जाता हूँ कौन से रूम में ये वाला लो जहां भी नहीं रखना है रख सकते हो फर्क नहीं पड़ता साफ है नहीं ठीके पर दूम्हें पर दूम्हें पर दूम्हें पर तकलीव देने के लिए अशा बिल्कुल भी नहीं अटी अच्छा ये बताओ चिंचिन तुम्हें अचानक से घर क्यों शिफ्ट किया वैसे ये इतना भी बड़ा गर नहीं है देखने में कमफर्टिबल भी नहीं लग रहा हूँ ये मेरी कमपणी की नजदीख है इसलिए मुझे काम पर जाने में आसानी होती है और चिंचिंचिन को भी ये जगह पसंद है यहां पर मॉल्स है इसलिए हमें डेट्स के लिए दूर नहीं जाना पड़ता है चिंचिन क्या तुम मुझे बता सकती हो पास में कोई अच्छा रेस्टरॉंट है क्या? मा आप क्या खाना चाहती है हम बाहर चल के डिसाइड कर सकते हैं ठीक है फिर चलो मुझे खाना खाने के बाद नीन क्यों आती है क्यों न मैं तुम्हारे साथ ही आज रुख जाओ और देर भी हो चुकी है तुम्हें कोई अतराज नहीं है कोई अतराज नहीं तो फिर ठीक है जल्दी चलते हैं मेरी मदद कर दो इस बार प्लीज चिंचिंचिंग मेरी टाई ठीक कर रही है हम बस आही रहे हैं तुमैं बाहर इंतजार दी ब О ready место प्लीज इस बार मदद कर दो प्लीज चिंचिंग, मेरी बात सुनो गुनांजव, मुझे जाने दो एक बात बताओ, अब हम ये सब क्यों करें आज रात में एक ही कमरे में नहीं सोने वाली हूं मेरी बात सुनो चिंचिंग, दरअसल बात ये है तुमारा भीजावा लेटर मैंने आज ही पढ़ा है तुम्हें ऐसा लगा कि मैंने तुम्हें शेयर्स के लिए प्रोच किया है क्या ये सच है? हाँ अच्छा सुनो, मुझे सूपर मार्केट जाना है इतनी रात को अपको क्या खरीदना है? आने से पहले मैंने अच्छे से पाकिंग नहीं की इसलिए मुझे कल के लिए चीजे लेनी है चलो-चलो, सूपर मार्केट बंद हो जाएगा चिंचिन, हम बाद में मिलते हैं मा, आप कब से ऐसी घुमे जा रही है? कुछ खरीदना भी है क्या तुम्हें सच में लगता है? इसलिए मैंने तुम्हें यहाल आया है नाटक करना बंद करो मुझे पता है, तुम दोनों का ब्रेक अप हुआ है तुम मुझे यह बताओ तुम दोनों ने ब्रेक अप क्यों किया? हमारी कंपनी में कुछ इशूज होए थे तो मैं उसे टाइम नहीं दे पारा था उसे लगा मैं उसे इग्नॉर कर रहा हूँ तुम्हें हमेशा उसे वक्त देना चाहिए कभी नहीं सुद्रूगे दिन भर सिर्फ काम करते रहते हो थोड़ा उसकी तरफ भी ध्यान दो और बताओ और उसे मेरे और जिंग्शुआन के बारे में गलत फैमी हो गई थी बुरा मत मानना पर मुझे पहले से ही पता था जिंग्शुआन तुम्हें बहुत पसंद करती है वो तुम्हें पाने के लिए कुछ भी कर सकती है जब तुम्हारे पास अपनी गर्फरिंड है तो ऐसे किसी को अपने पास रखना परिशानी को दावत देनी जिसा हो कोई और वज़ा भी हो सकती है उसे लगता है मैंने उसे शेर्स के लिए अप्रोच किया था अच्छा मुझे एक बात बता तुम उसे बुला नहीं पाओगे है न ठीक है तो मैं कुछ करती हूँ कोई जरुवत नहीं तो फिर तुम करोगे नहीं चुप चाप मेरी बात सुनो और चलो यहां से चलो हम बैटके ब्रेकफास्ट एंचॉय करते हैं और जावजाव हमें परहस देगा गर्मा गरम दूद रुको बहुत करम है बाद में पीना आपके लिए अच्छा यह तुम्हारे लिए मॉम यह आपका केचप और यह तुम्हारा स्ट्रॉबरी जैम बच्पन से ही जावजाव इतना प्यारा और सबका खयाल रखने वाला बच्चा रहा है चिंचिं तुम्हें क्या लगता है यह तुम्हारा फेवरेट पिकल थैंक यू चलो शुरू करते हैं चिंचिं अरे नहीं मेरे पीट में बहुत धर दो रहा है मा मैं मसाज कर दू? नहीं कोई बात नहीं चिंचिं क्या आज तुम फ्री हो तो क्या तुम मेरे साथ हॉट स्प्रिंग मिला माउंट के लिए ना सकती हो? आंटी मैं सब साथ चलते हैं मुझे पता है तुम दोनों काफी बिसी रहते हो कुछ सार पहले हमारी फैमिली होट स्प्रिंग जाया करती थी उसकी बाद ली चेंग और नैंजिंग गुजर गए इसलिए मुझे बहाँ पर अकेले नहीं जाना तो मैं सोच रही थी कि क्यों न तुम दोनों मेरे साथ चलो अगर तुम फ्री हो तो बिलकुल आंटी ब्रेक्फिस्ट खाकर हम सभी जरूर चलेंगे मैंने मैनेजर को कहा था होट स्प्रिंग रिजर्व करने के लिए चलो अंदर आजाओ तडड़ा तो बताओ कैसे लगा बहुत अच्छा है चिंचिंग, तुम मेरे कमरे में आकर होट स्पिंगे नेज़ुए करो हम दोनों जाओ-जाओ के पीछे कुछ प्राइविट गोसिप कर सकते हैं हाँ बेलकुल आंडी मैं अपने कमरे में जार आए तैयार होती हूं तुम भी तैयारो के आना हुँ शाजाओ मैं अपने कमरे में जा रही हूँ तुम दोनों आराम कर लो ठीक है माँ मेरी माँ ने ये रुम्बू किया है शायद कुछ गलती हो गए होगी जब हम एक साथ थे मैंने सिर्फ काम पर ही ध्यान दिया मैं तुम्हारे लिए सप्राइजस प्लान नहीं कर पाया जब मैं उस बारे में सूचता हूँ मुझे अफसोस होता है अगर मुझे दुबारा मौका मिले तो मैं तुम्हारे लिए कहीं सारे surprises प्लान करूंगा तुम्हें नहीं लगता अब यह सब कहने के लिए बहुत देर हो चुकी है देखो मैं वैसे मुझे तुम्हारी मा के साथ hot spring जाना है तो मैं अब चलती हूँ जब तुम्हें पता चला कि तुम्हारे ने ब्रेक अप कर लिया मुझे तुम्हारे कॉंट्राक के बारे में भी पता है जब तुम्हें पता चला कि तुम्हारे पापा के गूगरूप के शैज है आउंटी आपको सब कुछ पता है शाउजहों ने तुम्हें शैज की वज़े से नहीं अप्रूच किया हमें शैज की बारे में हाली में पता चला उसके पापा की आखरी इच्छा थी कि वो तुमसे शादी करे जब मुझे पता चला तो मैंने उसे रोका किसी से शादी करना ये उसका डिसिजन है उसके डैड को इसके बीच नहीं पढ़ना चाहिए है ना पर जब जाउजाउन ने मुझे बताया वो तुमसे प्यार करने लगा है और पूरी जिन्दगी तुम्हारे साथ रहना चाहता है आउंटी, हो सकता है नांजाउन ने ऐसा इसलिए कह दिया हूँ क्योंकि वो अपने पिता को निराशनी करना चाहता होगा नांजाउ बच्पन से ही अपने डाड की करीब था जब नांजाउन गुजर गया तब से वो अपने पापा की हर बात मानने लगा अपने पापा को कुश करने के लिए उसने अनिमेशन करना छोड़ दिया और बिसनेस संभालने लगा मुझे पता है उसने अपनी भाई की मौत के लिए खुद को जिम्मिदा ठहराया इसलिए उसने अपने पापा की खुआशे पूरे करने के लिए खुद पर जोड डाला तो क्या वो इतना बोज होने पर भी मुझे शादी करना चाहता था वो तुम्हारे साथ ही रहना चाहता था क्योंकि तुम्हारे साथ रहकर उसको एक बहतर जिंदगी मिली है तुम दुनों का ब्रेक अप होने के बाद वो पक्का रोया होगा ये लो थोड़ा पानी पी लो चिन चिन क्या हुआ चिन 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 क्या तुम ठीक हो चिन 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 उर्जाओ बिटा मा मैं देखता हूँ संबल के ध्यान से अराम से अब ठीक लग रहा है तुम अक्सर देर रात तक जगती थी ऐसा कुछ नहीं है थोड़ा गरम पानी पिलो थांक यू इतना अच्छा बर्टाफ करने के जुरूरत नहीं है अगर मा अभी साथ में नहीं है तो थोड़ी देर आराम करो मैं यहीं परो किसी चीज़ की जरूरत हो तो आवास दे देना अभी बहुत अच्छा लग रहा है मेरी बोड़ी बहुत रिलाक्स्ट हो गई है अगर आप चाहें तो मैं आपके साथ दुबारा आ सकता हूँ ठीक है अब कैसा लग रहा है बहुत अच्छा शावज़ा जरा इधर आ और देखो तो उन्होंने हमारी तस्वीर अभी तक इधर लगाई है मुझे अभी भी याद है हम अकसर यहां आया करती थे कितनी खुशी के पल थे कितने साल गुजर गए चिंचिंग देखो तो ये शावज़ाओ का बड़ा भाई है काफी हैंसम है है न वो तो है मुझे याद है डाट मुझे डाटा करती थे कि तुम उसके जैसे कभी नहीं मन सकती वो बस तुमहारे सामने ऐसा कहते थे वो औरों को तो हमेशा कहा करते थे कि तुम कितनी स्मार्ट हो कितनी अच्छी स्टोरीज बनाते हो शावसाओ हर चीज में अपने पापा के बारे में मत सोचो यह माईने नहीं रगता कि वो क्या सोचते थे जरूरी है कि तुम क्या सोचते हो डैट की आगरी खौईश थी कि मैं तुमारे पास जाओ लेकिन जब तुम से प्यार हुआ तब इस बात का से कोई लेना दिना नहीं था मैं उनके आखरी खौईश के लिए शुक्र गुजारू उसके वज़े से मैं तुम से मिल पाया लेकिन तुम से मिल एंडे जह लेकिन तुम से मिल ही कि गुम के लिए ले living लेकिन नहीं — अाफ कर दो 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 मुझे लगता है इस बारे में हमें अच्छी तरह से सोचना चाहिए अभी मैं तुम्हें जवाब नहीं दे सकती अब मैं चलती हूं कर दो कि अच्छी तुम यहां कैसे मैं यहां जो जैंचिंग का अंदजार कर रहा था मुझे नहीं बता था कि तुम भी आओओगे अब मुझे साफ साफ बात समझ में आरे है कि तुम दोनों में क्या चल रहा है मैं उसे सच में प्यार करता हूँ बहुत बहुत प्यार करता हूं मैं जानता हूँ मुझे पता है तुम कितने सिंजियर हो इसलिए मैं समझता हूँ कि तुम ही उसका ध्यान रख सकते हो हार मत मानना गुर्ट मॉर्निंग यान जयांगा इद हो में यान मैंने सुना हैं Mr. Goo ने तुम्हें आनिमेशन समिट के लिए चुना है मुझे तुमसे जलन हो रही है Mr. Ghoo तुम्हें वाँ पे बेज रहा है क्या बात है तुम मिस्टर Ghoo के इतने खास कब पए लाही है हेलो मिस्टर गुरू, I'm sorry, हमें देर हो गई कोई बात नहीं जोजी आंग शिंग नहीं आई हमारे बॉस ने उन्हें अर्जंटली एनिमेशन समिट में भेजा है मैं जल्दी में था, तो आपको बताना भूल गया एक एनिमेशन समिट? हाँ, वही जो जी आंग चेंग शहर में हो रहा है मिस्टर गू, आपने मुझे कंवेंशन में क्यों भेजा आप सिर्फ मेरे रास्ते में आ रहा हैं आप अपनी पोजिशन का गलत इस्तमाल कर रहे हैं इस समिट में बहुत बड़े लोग आएंगे तुम्हारे लिए बहुत अच्छा मौका है अपना नाम बनाने का एनिमेशन समिट के बारे में मुझे सब कुछ बताओ ये तो पिछले साल की तरह ही लग रहा है दिन के दौरान मेटिंग रहेगी और रात में हाँ आतिश बाजी का शो होगा फायर्बेक शो अचानक इस बारे में पूछ रहे हैं मेरे ले एक होटल और फ्लाइट बुक करो क्या फ्लाइट टिकेट कहा जा रहे हैं जो जैंचिंग उस एनिमेशन समिट पर गई है मैं अभी बुक करता हूँ अभी करता हूँ कौन गोन सु गेस्ट आने वाले हैं सारे ही गेस्ट बहुत एक्सपीजेंस्ट है बहुत कुछ सीखने को मिलेगा चिंग चिंग तुम यहां क्या कर रही हो तुम लग भी यहां पर हो क्या इतिफाक की बात है आज ही यहां आई हूँ कंपनी के क्रियेटर के तौर पर साइंड हूँ सोचा नहीं था तुम भी आहोँगे हाँ मुझे भी ऐसा नहीं लगा था अच्छा चलो जियांग चेंग में इस मुलाकात को याद रखने के लिए पिक्चर लेते हैं मुझे दो मैं लेता हूँ थैंक यू हाँ तैयार यहां देखो एंज्वाइ कीजिए थैंक यू अलो चेक करो दो बची के पहले कोई फ्लाइट है क्या ठीक है मिस्टे को मैं भी देखता हूँ फ्लाइट तो है लेकिन एकोनोमी क्लास ही अविलेबन है एकोनोमी क्लास चलेगा क्लास झाल झाल